जय श्री कृष्ण, आपका स्वागत है chamatkari totke चैनल पर। दोस्तों, vastushastra का हमारे जीवन में विशेष महत्व होता है। घर की हर एक वस्तु अगर vastu के अनुसार संवारी जाए तो जीवन में खुशियां आती हैं। वहीं अगर vastu के अनुसार चीजों या दिशाओं का चयन ना किया जाए तो जीवन में नकारात्मकता आती है, जो धन हानि को बढ़ावा देती है। कई बार जाने अनजाने में हम घर में ऐसी चीजें रखते हैं या ऐसे काम करते हैं जिनसे अनायास ही धन हानि होने लगती है। हम इसके कारण को समझ नहीं पाते हैं और हमारा धन व्यर्थ के कामों में नष्ट होने लगता है। अगर आपको अनायास ही खर्चे होते नजर आ रहे हैं और धन व्यर्थ कामों में नष्ट होता लग रहा है तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कौन सी चीजें हैं जो घर में नहीं रखनी चाहिए। यदि आपके घर में इनमें से कोई भी वस्तु है तो उसे तुरंत हटा दें। दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपको नए वीडियोस के अपडेट्स मिलते रहें। तो सबसे पहले है झरने या बहते हुए पानी की तस्वीर। कभी भी घर में ऐसी तस्वीर ना लगाएं जिसमें एक झरना बह रहा हो या फिर किसी भी माध्यम से पानी गिर रहा हो। ऐसी तस्वीर लगाने से घर में धन की हानि होती है और पैसा व्यर्थ के कामों में पानी की तरह बह जाता है। पानी टपकने वाला नल। घर में कभी भी ऐसा नल नहीं होना चाहिए जिससे लगातार पानी टपक रहा हो। पानी टपकने वाले नल को धन से जोड़ा जाता है और ऐसा माना जाता है कि पानी की तरह धन भी नष्ट हो रहा है। अगर आपके घर में कोई भी ऐसा नल है जिससे लगातार पानी टपकता रहता है तो उसे तुरंत ठीक करवाएं। ऐसे नल की ध्वनि भी घर में नकारात्मक ऊर्जा लाती है। तीसरा है दोस्तों कैक्टस या कांटेदार पौधा। vastu के अनुसार घर में किसी भी तरह के कांटीले पौधे नहीं लगाने चाहिए। खास तौर पर घर में कैक्टस का पौधा नहीं लगाना चाहिए क्योंकि कैक्टस कांटे वाला पौधा होता है। इसे लगाने से रिश्ते में दरार आने के साथ साथ धन की हानि भी होती है। इसे लगाने से बिना वजह घर में लड़ाइयाँ होती हैं और व्यर्थ के कामों में धन नष्ट होता है। अगर आपके घर में भी ऐसे पौधे हैं तो उन्हें तुरंत हटा दें क्योंकि इनसे धन हानि के साथ साथ घर में कलेश रहता है। साथ ही कलह के कारण धन मुकदमों में व्यय हो सकता है। चौथा है दोस्तों, बाथरूम हमेशा गीला ना रखें। कहा जाता है कि गीला बाथरूम हमेशा धन हानि के संकेत देता है। यदि आप बाथरूम इस्तेमाल कर चुके हैं तो तुरंत इसे सूखने दें। गीला बाथरूम व्यर्थ के धन हानि की ओर प्रेरित करता है। पांचवा है दोस्तों, गैस या चूल्हे पर हमेशा बर्तन ना रखें। आप भले ही कितने व्यस्त क्यों ना हो, आपको खाना बनाने के बाद व्यर्थ में गैस चूल्हे या फिर किचन में बर्तन इकट्ठे नहीं करने चाहिए। कहा जाता है कि व्यर्थ के बर्तनों का जमावड़ा घर में कलह कलेश को बढ़ावा देता है और धन का व्यय बेकार कामों में होता है। रसोई घर में दवाइयाँ न रखें। कई लोग जल्दबाजी में रसोई या किचन में ही दवाइयाँ रख देते हैं। ऐसा करना vastu के हिसाब से बिल्कुल गलत है क्योंकि इससे धन बीमारी और उसके इलाज में अधिक खर्च होता है। ऐसा करने से व्यर्थ की बीमारियां जन्म लेती हैं और दवाइयों और अस्पतालों के बेफिजूल खर्चे बढ़ने लगते हैं। कांच की टूटी हुई वस्तुएं। कभी भी कांच की टूटी वस्तुएं घर में नहीं रखनी चाहिए। इससे नकारात्मक ऊर्जा के साथ साथ धन की हानि भी होती है। कभी भी खिड़की या दरवाजों के कांच टूट जाने पर तुरंत उसे बदल देना चाहिए। खराब इलेक्ट्रॉनिक सामान। आपके घर में अगर कोई भी खराब इलेक्ट्रॉनिक सामान है जैसे टीवी, फ्रिज या खराब घड़ी, उसे तुरंत घर से हटा दें। इससे धन हानि के साथ साथ नकारात्मक ऊर्जा व रोग घर में आते हैं। कभी भी बंद घड़ी घर में नहीं रखनी चाहिए। और आखिर में है दोस्तों, उत्तर दिशा में कूड़ादान ना रखें। उत्तर दिशा को कुबेर की दिशा माना जाता है, इसलिए भूल कर भी इस दिशा में कूड़ादान ना रखें। vastu के हिसाब से घर की उत्तर दिशा में कचरा रखने से धन हानि होती है। तो दोस्तों, इस वीडियो में बताए गए सभी बातों को ध्यान में रखकर घर में vastu के हिसाब से काम करने से आर्थिक स्थिति अच्छी होगी और घर में सुख समृद्धि आएगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे शेयर करें, हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।